हेलो डियर, कैसे हो सभी? I hope सब ठीक होंगे। सभी को नमस्कार। haryana CET की तरफ से धमाकेदार अपडेट है वो आ चुकी है। CET ग्रुप डी एग्जाम से रिलेटेड नए फॉर्म है वो भी रजिस्ट्रेशन अपना करवा सकते हैं, नए फॉर्म भर सकते हैं। साथ के अंदर जिसके रिजल्ट के अंदर प्रोविजनल क्वालिफाइड लिखा हुआ है उसको ठीक कर सकते हो। कैटेगरी इशू है, फैमिली आईडी इशू है या फिर नया सर्टिफिकेट है वो भी अपलोड कर सकोगे। कंप्लीट वीडियो के माध्यम से जानेंगे। अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली हर अपडेट आपको आसानी से मिल सके। जैसे कि ग्रुप डी के लिए भी CET के लिए पंजीकरण का पोर्टल जारी होने के अंदर चार पाँच दिन लगेंगे, अध्यक्ष चेयरमैन साहब के द्वारा बताया गया है। पहले भी इन्होंने बताया था अभी दो तीन दिन के अंदर स्टार्ट हो जाएगा, पर तो पूरी डिटेल के साथ देखेंगे। दैनिक सवेरा की टीम ने पूछा कि ग्रुप डी के लिए CET का नया पंजीकरण कब तक शुरू होगा, तो अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री के द्वारा बताया गया कि पोर्टल है वो कंप्लीट तैयार कर लिया गया है, इसके अंदर चार पाँच दिन लगेंगे। उन्होंने बताया कि पोर्टल के अंदर नए उम्मीदवार हैं वो पंजीकरण करवा सकेंगे, यानी कि नया रजिस्ट्रेशन करवा सकेंगे। जिसने पहले से रजिस्ट्रेशन करवा रखा है, बहुत सारों के डाउट है क्या हमें भी दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा। जिसने पहले रजिस्ट्रेशन करवा सकता है उसको दोबारा करवाने की आवश्यकता नहीं है, परंतु वो अपने प्रोफाइल के अंदर कुछ चेंज कर सकता है, जैसे कि आईडी के अंदर या फिर कैटेगरी इशू है या फिर अपनी अन्य योग्यता यानी कि अलग से क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है उसको ऐड कर सकता है भी। और साथ के अंदर CET के अंदर भी CET स्कोर के अंदर त्रुटियां दूर करने के लिए पोर्टल जारी करने के, यानी कि जिसके रिजल्ट के अंदर प्रोविजनल क्वालिफाइड लिखा हुआ है, अभी दो तीन दिन का समय लगेगा। ऐसा क्यों लगेगा? क्योंकि इन्होंने कहा कि एप्लीकेशन है वो तैयार की जा रही है, ट्रायल देखा गया था, इसके अंदर क्या था, कुछ सुधार करने की आवश्यकता है, तब वो लिंक था एक्टिवेट नहीं किया था, तो जल्दी वो लिंक है वो भी एक्टिवेट हो जाएगा। इसके अंदर साफ साफ इन्होंने यहाँ पर बोल दिया कि जिसने CET पास किया है वे सारे के सारे इस एप्लीकेशन पर अपनी त्रुटियां, यानी कोई भी किसी भी प्रकार के कैंडिडेट के, के अंदर त्रुटि है, स्कोर के अंदर त्रुटि है तो वो अपने ठीक कर सकता है। अगर किसी को अपनी कैटेगरी ठीक करनी है तो वो भी कर सकता है। जिसको गलत अंक मिले हैं, जो ये चीज़ तो आपको पहले ही बता चुके हैं। भी ग्रुप डी के लिए भी जल्द ही पोर्टल आपके लिए खुलेगा। अभी समय सीमा भी तय होगी, यानी कि ग्रुप डी का आपका एग्जाम है वो तो आपको पता ही है अभी मार्च के अंदर होना है। इसके लिए नए कैंडिडेट है वो नए सिरे से भी पंजीकरण करवा सकते हैं। दस लाख पचास हज़ार युवाओं ने पंजीकरण करवा सका है, नए कैंडिडेट भी इसके अंदर पंजीकरण करवा सकेंगे। ये थी आज की कंप्लीट अपडेट। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली हर अपडेट आपको आसानी से मिल सके। भी किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसके साथ CET के लिए आपको बहुत सारे प्रैक्टिस सेट है वो भी कवर करवा रखे हैं, क्योंकि आपकी एग्जाम की डेट है वो बिल्कुल नज़दीक है और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। तो CET के लिए आपको इस चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट बना के दे रखी है, अपनी एग्ज़ाम की तैयारी को और भी ज़्यादा अच्छी कर सकते हो। और हरियाणा जीके को भी हमने यहाँ पर डिटेल के साथ आपको कवर करवाया भी। उम्मीद करता हूँ आप सभी का दिन शुभ हो।